सोनी टीवी के पॉपिलर शो कथा अनकही में वियान को पता चल चुका है कि कथा अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुकी है होता ये है कि राघव वियान को एक इवेंट पर लेकर आता है और कथा भी वहां मौझूद होती है अचानक से लाइट चली जाती है और जब लाइट आती है तो कथा और वियान एक दूसरे के आमने सामने खड़े होते हैं और कथा के हाथ में कैंडल होती है। दोनों बस एक दूसरे को देखते ही रह जाते हैं और इतने में वहाँ पर एंट्री होती है राघव की जो इन दोनों को इंट्रेड्यूस करवाता है और बताता है कि वियान रगुवंची ये वही है जिनकी वो बुक पढ़ते रहते हैं और फिर राघव कहता है कि आपकी बुक आपकी कथा है और मेरी कथा है ये मिस कथा सिंग जिनसे मैं जल्द शादी करने वाला हूँ इसके बाद वियान का कोई रियाक्शन नहीं आता है दो मिनट के लिए बस वो दोनों एक दूसरे को देखते रहते हैं और राघव बाते करता रहता है और उसके बाद वियान कथा के हाथ में जो क्यांडल होती है उसे ब्लो करतेता है वियान कुछ जादर रियाक्शना करते हुए वहाँ से निकलने की कोशिश करता है और कहता है कि वो बिजी है और बाद में देखने को मिलता है कि किस तरह से वियान सोचता है कि वो कितना पागल था जो वो इतना वेट कर रहा था कथा का जबकि कथा मूव अन कर चुकी है बहुत ही अजीव से एक्स्प्रेशन होते है वियान के कभी वो हस्रा होता है और सोचते हैं कि चलो कथा अपनी लाइफ में मूव अन कर चुकी है और रागफ के साथ खुश दिख रही है इसलिए वो चुप चाप वहाँ से अपने घर चला जाता है और अपने घर वालों के सामने भी काफी जादा खुश नजर आता है और सभी को बोलता है कि उन्हें सेलिब्रेट करना चाहिए क्योंकि कथा अपनी लाइफ में आगे बढ़ गई है और अब टाइम है कि वियान और उसके फैमिली मेंबर्स भी आगे बढ़ जाए